Rakesh Ne Badla Apna Bhes, Sanju Ne Kia Parvati Ke Samne Confession. जी हाँ गाइस, कलर्स के पॉपुलर टीवी सीरियल परिणीति के अपकमिंग एपिसोड में बहुत ही बड़ा मोड़ आने वाला है, जहां पर हम देखने वाले हैं कि राकेश अब अपना भेष बदल लेता है और सरदार जी वाला लुक और गेटअप अपना लेता है। यहाँ पर राकेश कहता है नीति से कि तुम्हारी बहुत ही बड़ी मीटिंग होने वाली है, जहां पर बहुत सारे क्लाइंट्स आने वाले हैं, मैं भी उनमें से एक क्लाइंट बन जाऊंगा और मैं परी को ऑब्जर्व करना चाहता हूं कि क्या वाकई में पार्वती परी है। वहीं गाइस दूसरी तरफ जो है वो इस मीटिंग के लिए संजू और परी दोनों आमने सामने आते हैं। यहाँ पर संजू जो है वो पार्वती के पीछे पड़ जाता है, उससे पूछता है कि क्या मैं आपको पसंद हूँ। यहाँ पर पार्वती इनडायरेक्टली जवाब देती है और इस क्वेश्चन को इग्नोर कर देती है। साथ ही गाइस पार्वती कहती है कि मैं भी तंग आ चुकी हूँ, आप बार-बार मुझे पार्वती से परी कहने, कहने लगते हैं। और इस बात को लेकर संजू जो है वो पार्वती से साफ क्लियरली कह देता है कि मेरी इन आंखों को पार्वती नहीं तुम परी की तरह दिखती हो और ये मेरी इन आंखों का दोष है, इन्हें सिर्फ तुम चाहिए होती हो चाहे कुछ भी हो। वेल ये सारी बातें सुनकर परी कहीं अंदर ही अंदर इमोशनल होती हुई नजर आती है, लेकिन अपने इमोशंस को छुपा लेती है संजू के सामने। वेल ऐसे में देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा कि आने वाली जो मीटिंग है उसमें राकेश का क्या रिएक्शन होगा पार्वती को देखकर। साथ ही गाइस क्या संजू के सामने जल्द ही पार्वती का राज खुलने वाला है? वहीं आप क्या कुछ कहना चाहेंगे इस अपकमिंग ट्रैक को लेकर, हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। साथ ही टेलीविजन से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।